हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं फैज़ और आप देख रहे हैं the drone expert YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम एक इम्पोर्टेंट टॉपिक के ऊपर डिस्कस करेंगे। कई दिनों से मुझे ये सवाल आ रहे हैं कि वो एक एक्सपीरियंस ड्रोन पायलट हैं जो दो तीन साल से ड्रोन फ्लाइंग कर रहे हैं और वो बहुत स्किल्ड पायलट हैं, तो क्या वो बिना ड्रोन ट्रेनिंग के वो ड्रोन पायलट लाइसेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं? मुझे पता है हमारे कई सारे व्यूअर्स होंगे जिनको ये क्वेश्चंस उनके भी मन में आ रहा होगा, तो आज के इस वीडियो में हम इसी क्वेश्चंस का जवाब देंगे। तो अगर मैं सीधा इसका जवाब दूं तो इसका जवाब है ना, क्योंकि DGCA ने फाइव डेज का ट्रेनिंग मैंडेटरी किया हुआ है। तो आपको जब आप अप्लाई करेंगे पायलट लाइसेंस के लिए तो आपको ट्रेनिंग सर्टिफिकेट देना पड़ेगा, जो आप ये फाइव डेज ट्रेनिंग होने के बाद ही ले सकते हैं। अब कई सारे ड्रोन पायलट ये कहेंगे कि भाई ये क्या ज़बरदस्ती है, हम तो ऑलरेडी ट्रेंड हैं, तो हमें क्या ज़रूरत फिर ट्रेनिंग लेने की, हम तो डायरेक्टली सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करेंगे। तो इसके पीछे भी एक रीज़न है। जब आप देखेंगे कि जो ड्रोन पायलट की जो टॉपिक्स हैं जो DGCA ने दिए दिया है, उसमें दो चीज़ें हैं। पहला थ्योरेटिकल नॉलेज, दूसरा प्रैक्टिकल स्किल्स, यानी आपको थ्योरेटिकल आनी चाहिए और दूसरा है आपको स्किल्ड, मतलब आप जो फ्लाइंग करेंगे आपको फ्लाइंग अच्छे से आनी चाहिए। तो अब बात करते हैं, तो मुझे ऐसा लगा कि इंडिया में जो 90% ऑफ द ड्रोन पायलट्स हैं, चाहे वो छोटे ड्रोन फ्लाई कर रहे हों चाहे वो बड़ा ड्रोन फ्लाई कर रहे हों, 90% जो ड्रोन पायलट्स हैं उनको इन कॉन्सेप्ट्स के बारे में नहीं पता होता है। जैसे कुछ कॉन्सेप्ट्स के बारे में मैं यहाँ पे लिस्ट करूँगा, बाकी पूरी टॉपिक्स अगर आपको जाननी है तो आप DGCA के वेबसाइट पे जाके देख सकते हैं। तो अब ये है कि पहला टॉपिक ATC प्रोसीजर, यानी एयर ट्रैफिक कंट्रोल कैसे काम करती है और ड्रोन का इसमें क्या रोल है। दूसरा एयर स्पेस क्लासिफिकेशन, मतलब जो एयर स्पेस है वो कई पार्ट्स में क्लासिफाई किया गया है। जैसे कि हमने बचपन में सुना था कि जो हमारे एयरप्लेन्स फ्लाई करते हैं उसके लिए एक पाथ बनाया गया है, एक रास्ता बनाई गई है जो कि आसमानों में होता है। तो यही चीज़ें जो एयर स्पेस हैं ये भी क्लासिफाइड होते हैं। तो ये दूसरा टॉपिक है। तीसरा टॉपिक रेडियो टेलीफोन, ये मीडियम और लार्ज एयरक्राफ्ट के लिए होते हैं, जिसे आरटीआर एग्जाम वगैरह होता है। तो ये एक टॉपिक है। इसके बाद आती है एरोडायनामिक्स। कई सारे लोगों को ये नहीं पता कि ये ड्रोन कैसे फ्लाई करती है। तो इस तरह से कई सारे टॉपिक्स हैं जो एक ड्रोन पायलट को आनी ज़रूरी होती है, क्योंकि अगर आपको इन सारी चीज़ों की नॉलेज नहीं होगी तो हो सकता है जो हमारे एयर स्पेस की सेफ्टी है वो खतरे में आ सकती है। तो आपको इन सारी चीज़ों का नॉलेज होना ज़रूरी होता है।
तो जब आप फाइव डेज का ट्रेनिंग लेंगे, आपको इन कॉन्सेप्ट्स के बारे में अवेयर किया जाएगा ताकि हमारा एयर स्पेस सेफली ऑपरेट हो पाए। क्योंकि आपको पता है इस एयर स्पेस में पहले से ही aeroplanes, helicopter, balloons, jet aircrafts, rockets जैसे ऑब्जेक्ट पहले से ही फ्लाई कर रहे हैं। तो इसलिए यहाँ पे DGCA की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि ड्रोन ऑपरेशंस को स्मूथली कंडक्ट कराई जाए। इस वजह से DGCA ने फाइव डेज का ट्रेनिंग को मैंडेटरी किया है ताकि जितने भी ड्रोन पायलट्स आए उनको इन बेसिक्स कॉन्सेप्ट्स पहले से उनको पता हो, ताकि हमारा इंडियन एयर स्पेस सेफली ऑपरेट हो पाए। लेकिन कहीं ना कहीं मुझे ये लगता है कि फाइव डेज की जो ट्रेनिंग है ये एक न्यू पायलट के लिए बिल्कुल भी सफिशिएंट नहीं है, क्योंकि इतनी सारे कॉन्सेप्ट्स इतने कम टाइम में उसे समझ पाना और एग्जाम देना काफ़ी मुश्किल हो सकता है। आपको क्या लगता है कि ये फाइव डेज की ट्रेनिंग सफिशिएंट है एक न्यू पायलट के लिए? तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। तो मैं ये प्लान कर रहा था कि एक प्रोफेशनल ड्रोन पायलट्स को जिन टॉपिक्स की नॉलेज होनी चाहिए उसका एक कंप्लीट सीरीज बनाऊं ताकि जो हमारे व्यूअर्स हैं उनको हेल्प हो सके, क्योंकि वो पहले से अगर ये टॉपिक्स से अवेयर रहेंगे तो उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा जब वो एग्ज़ाम कंडक्ट कराई जाएगी।
तो मिलते हैं ड्रोन पायलट ट्रेनिंग सीरीज में। Thanks for watching.